दोस्तों एक दफ़ा एक शक्स की पैसों की ठहली गुम हो गई, उसने इमाम जाफर सादिक रदियालाहुत आलाहुत अनुपे इल्जाम लगा दिया, इमाम जाफर सादिक ने उससे कोई भास न की, और उससे कहा कि बता तेरे कितने पैसे थे, उसने कहा कि मेरे हजार दिनार इमाम जाफर सादिक उसे घर ले गए और हजार दिनार दे दिये फिर वो शक्स चला आया जब वो घर पहुँचा तो उसे उसकी पैसो वाली थैली मिल गई उसे बड़ी शर्मिंदगी महसूस हुई जब वो दोबारा इमाम जाफर सादिक के बारगा में जाने लगा तो किसी ने उसे पूचा कि तू कहा जा रहा है उसने पूरा वाक्या सुनाया वो शक्स कहने लगा कि क्या तुझे पता है कि वो कौन है वो अहल बैत के एक अजीम शक्सियत इमाम जाइनुलारबिदीन के पोते इमाम जाफर सादिक रदियल्लाहु ताला अनुह है। वो शक्स जब इमाम जाफर सादिक के पास माफी मांगने आया, तो इमाम ने फरमाया कि तुझे मैंने माफ कर दिया है। और अब वो पैसे भी तेरे हैं, क्योंकि एले बैथ, जब किसी को अता कर दें, तो उससे वापस नहीं लेते हैं.